हेलो स्टूडेंट्स, मैं Ashish Sir, मेरे YouTube channel ASC faculty में आपका स्वागत है स्टूडेंट। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है स्टूडेंट कि आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है सिंप्लीफाई करना इक्वेशन 3 + √3 और 3 - √3 को। तो जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे स्टूडेंट तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर दोनों ही टर्म्स जो हैं वो सेम है, बस प्लस माइनस का यहाँ पर डिफरेंस है। तो इसको इवेल्युएट करने के लिए सबसे पहले हम आइडेंटिटी का इसमें एक यूज़ करेंगे। यहाँ पर ये हमारा फॉर्म है a plus B और a minus B का फॉर्म है स्टूडेंट। तो इसकी अगर देखा जाए तो ये आइडेंटिटी जो होती है a plus B और a minus B की, वो होती है a square minus b square. इसको ऐसे भी देख सकते हैं स्टूडेंट्स, अगर आगे दोनों टर्म a है यानी a square multiply में प्लस माइनस का क्या हो जाता है माइनस, और b है तो क्या हो जाएगा b square. तो इसकी जो आइडेंटिटी है वो स्टूडेंट्स क्या होगी a square minus b square. अब यहाँ पर हमारे ये दोनों टर्म a plus B और a minus B के फॉर्म में, तो इसको हम जो है इस आइडेंटिटी के फॉर्म में रख सकते हैं। अगर a पे बात करें तो a पे हमारा 3 है यानी ये हो जाएगा 3 का स्क्वायर माइनस b पे अगर बात करें तो b की वैल्यू है √3, तो √3 का क्या हो जाएगा यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा, 3 का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर कितना 9, और माइनस स्क्वायर से रूट कैंसिल अगर हो जाएगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 3 आ जाएगा। 9 माइनस 3 यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स 6 हो जाएगा। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा स्टूडेंट्स, अच्छे समझ में आया होगा कि 3 + √3 और 3 - √3 को कैसे सिंप्लीफाई करते हैं। आपने अगर मेरे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिए स्टूडेंट्स, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you.